तो दोस्तों आज है 8 अगस्त 2022, बात करेंगे इस वीडियो पे इंडियन रेलवेज का एक मोनोपोली कंपनी IRCTC के ऊपर, जिसके अंदर मेरा लगातार खरीदारी करने का राय था। इवन आज की डेट पे भी मेरा राय एकदम सेम है। IRCTC के शेयर के अंदर आज काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला, जहां पे आज शेयर ओपन तो हुआ था ऑलमोस्ट फ्लैट में, उसके बाद क्लोजिंग दिया ऑलमोस्ट 2.89% ऊपर जाके एक इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक भी किया, वो है साढ़े छः सौ रुपये का लेवल। इवन उसके ऊपर जाके क्लोजिंग दिया छः सौ साठ रुपये पे। आज दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है IRCTC की तरफ से, जो कि आप अगर IRCTC के शेयर होल्डर है या IRCTC के शेयर के अंदर इन्वेस्ट करने जा रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। तो रिक्वेस्ट करूंगा पूरा वीडियो को अंत तक जरूर देखना। जैसे कि लास्ट डे फ्राइडे के दिन IRCTC का शेयर क्लोजिंग दिया था छः सौ बयालीस रुपये पे, आज ओपनिंग भी उसी रेट के आसपास हुआ छः सौ तैंतालीस रुपये पे, और उसी के साथ साथ आप देख सकते हो लो उसी लेवल पे टच किया, हाई टच किया था छः सौ इकसठ रुपये पे। अब ध्यान से देखना दोस्तों, IRCTC का शेयर मतलब यहाँ पे मार्केट तो ऑब्वियसली यहाँ पे बंद तो हो चुका, बट उसके बावजूद भी बाइंग साइड में ए मॉडल लग चुका है करीबन साढ़े दस हज़ार क्वांटिटी का शेयर। कोई छोटा मोटा क्वांटिटी नहीं है, पाँच सौ, दो सौ, हज़ार नहीं, साढ़े दस हज़ार क्वांटिटी का शेयर। यानी नेक्स्ट डे यानी वेडनेसडे, क्योंकि कल तो मुहर्रम की वजह से मार्केट क्लोज रहेगा कंप्लीटली, तो वेडनेसडे के दिन जब बाजार ओपन होगा IRCTC की शेयर के अंदर काफ़ी गैप अप ओपनिंग आपको देखने को मिल सकता है। उसके साथ साथ दोस्तों डिलीवरी जो रिपोर्ट यहाँ पे हमें दिख रहा है, काफ़ी अच्छा डिलीवरी लगातार हमें देखने को मिला। जैसे कि इसके पहले हमने देखा था IRCTC के अंदर ज़्यादा वॉल्यूम ट्रेड नहीं होता, जनरली अगर बात करें 10 से 15 लाख के आसपास ही ट्रेड होता है, बट आज की डेट पे दोस्तों 3 बजे के अपडेट के अकॉर्डिंग ऑलमोस्ट 32 लाख के करीब जो टोटल शेयर ट्रेड हुआ है, उसके साथ साथ हमें डिलीवरी उठाया जा चुका है ऑलमोस्ट 10 लाख के करीब शेयर। परसेंटेज ऑफ डिलीवरी की बात करें तो करीबन 30% के ऊपर हमें शेयर डिलीवरेबल परसेंटेज देखने को मिला। यानी लोग दोस्तों अभी लगातार एंट्री लेना शुरू कर दिया। लोग मतलब क्या, यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स उतना ज़्यादा एंट्री नहीं लेता, स्पेशली जो बड़े प्लेयर्स हमने देखा था लास्ट कुछ क्वार्टर में लगातार जो DIIs और FIIs का जो परसेंटेज हुआ वो काफ़ी कम हो रहा था, अभी धीरे धीरे बड़े प्लेयर्स एंट्री लेना शुरू कर दिया। तो फिलहाल दोस्तों टेंथ ऑफ अगस्त बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है IRCTC की शेयर होल्डर के लिए, क्योंकि उसी दिन कंपनी ने अपना क्वार्टर वन का नंबर प्रेजेंट करेगा। तो सारे इन्वेस्टर्स को, स्पेशली जो शेयर होल्डर है IRCTC का, मैं रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को जरूर क्लिक कर देना। जैसे ही कंपनी का रिजल्ट आउट होगा टेंथ अगस्त के दिन तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। अब जैसे कि दोस्तों आपको मालूम होगा कि IRCTC का शेयर जो कि फाइनल डिविडेंड का रिकमेंड किया था अपने क्वार्टर फोर रिजल्ट के साथ, तो टोटल डेढ़ रुपये का डिविडेंड देने का फैसला लिया था। तो उसका एक्स डेट जो है कंपनी फिर से और एक नोटिस देके वो मेंशन कर दिया। तो एक्स डेट रखा है 18 अगस्त 2022। अब ध्यान से सुनना दोस्तों, आप अगर 17 अगस्त या तो उसके पहले IRCTC का शेयर बाई करते हो तो डेफिनेटली दोस्तों आप एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे ये डेढ़ रुपये डिविडेंड पाने का। अब आपको लगा होगा कि यहाँ पे तो डेढ़ रुपये कोई बहुत बड़ा डिविडेंड नहीं है, बट एक्चुअली अगर देखा जाए दोस्तों कंपनी काफ़ी अच्छा खासा डिविडेंड देता है। इवन इसके पहले की बात करें तो देखिए पाँच रुपये का डिविडेंड दिया था, तब तो ऑब्वियसली stock स्प्लिट नहीं हुआ, तो उसके बाद हमने देखा stock स्प्लिट हुआ। तो इसी साल के भीतर आप देख सकते हो एक बार दो रुपये का डिविडेंड दिया, एक बार डेढ़ रुपये का डिविडेंड दिया। तो पी एस यू stock होने के नाते एक, एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। उसी के साथ साथ दोस्तों ये शेयर सिर्फ और सिर्फ डिविडेंड के मामले में नहीं, बाकी अगर हम बात करें रिटर्न्स का प्रोफाइल भी कंपनी का बहुत ही अमेजिंग है। बट हाँ, लास्ट कुछ समय पे काफ़ी गिरावट भी देखने को मिला, बट अल्टीमेटली लास्ट एक महीने पे देखिए शेयर के अंदर अभी धीरे धीरे रिकवरी होना शुरू हो चुका है काफ़ी। तो दोस्तों अभी हम बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट IRCTC के अंदर आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ तो आपको यहाँ पे पूरा पूरा समझ आ जाएगा। IRCTC के शेयर के अंदर दोस्तों तूफान आएगा, नेक्स्ट कुछ दिनों पे तूफान आएगा। तो देखिए ध्यान से देखिए, IRCTC का शेयर आज हमने देखा थोड़ा थोड़ा करके रिकवर लास्ट एक महीने पे 10-12 परसेंट के आसपास रिकवर कर चुका है शेयर। उसी के साथ साथ इसका जो आर एस I index है ये अभी देखिए ओवरबॉट जोन का जो आंकड़ा है वो क्रॉस नहीं किया, बस एकदम बॉर्डर लाइन पे खड़ा है, यानी इसके अंदर अभी बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है ऊपर जाने का। अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों ये यहाँ पे देखिए कुछ इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स है, जो कि ये हो गया आपका हंड्रेड डेज़ की ई एम ए, ठीक है। उसके बाद नीचे हो गया ब्लू कलर का लाइन यानी फिफ्टी डेज़ की ई एम ए, और नीचे हो गया आपका रेड कलर का लाइन यानी ट्वेंटी डेज़ की ई एम ए। अब देखिए जहाँ पे शेयर के अंदर लगातार गिरावट हो रहा था, तो देखिए ऑब्वियसली जब गिरावट हो रहा था तो इसका जो ट्वेंटी डेज़ की ई एम ए जो ऊपर होना चाहिए वो एक्चुअली नीचे आ चुका था, मतलब बियर मार्केट चल रहा था उस टाइम पे हमने देखा था शेयर के अंदर भी एकदम बियरिश मूवमेंट देखने को मिला था। अब जैसे जैसे शेयर के अंदर रिकवर हो चुका है, अब यहाँ पे आप देख सकते हो एक गोल्डन क्रॉसओवर टच हो चुका है, जो कि नेक्स्ट डे आपको यहाँ पे गोल्डन क्रॉसओवर मूवमेंट भी देखने को मिलेगा। और एक बार गोल्डन क्रॉसओवर हो गया तो डेफिनेटली दोस्तों शेयर के अंदर यहाँ पे भरपूर तेजी आपको देखने को मिलेगा। चलिए ये तो एक इंडिकेटर के ऊपर मैं प्रूफ दिया, अभी हम दूसरे इंडिकेटर पे भी चलेंगे। जब यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक साल का चार्ट पैटर्न है, जो कि लास्ट ईयर हमने देखा था अक्टूबर के महीने पे IRCTC का शेयर एकदम रॉकेट बन गया था, मतलब पाँच सौ रुपये का शेयर बस दो से तीन महीने के भीतर आप देख सकते हो बस कहाँ से पाँच सौ से लेके बारह सौ तक पहुंच गया। तो उसके बाद हमने देखा stock स्प्लिट हुआ था, स्प्लिट होने के बाद शेयर के अंदर काफ़ी गिरावट हुआ था, उसके बाद काफ़ी ड्रामेटिक चीज़ हुआ, आ, मतलब रेवेन्यू शेयर शेयरिंग को लेके, उसके बाद शेयर के अंदर काफ़ी गिरावट भी हुआ था। उसके बाद हमने देखा मार्केट के अंदर धीरे धीरे गिरावट के साथ साथ शेयर भी काफ़ी हद तक गिर चुका है। अब और एक इंपॉर्टेंट इंडिकेटर जिसे हम बोलते हैं एम ए सी डी इंडिकेटर, ये दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड काफ़ी वैल्यूएबल इंडिकेटर है कोई भी शेयर या कोई भी इंडेक्स के केस में। जैसे कि देखिए शेयर के अंदर जब थोड़ा बहुत कमजोरी या कंसोलिडेशन फेज देखने को मिला था, ये वाला पार्ट को देखिए, ये अगस्त की फर्स्ट वीक का चार्ट पैटर्न है। तो देखिए यहाँ पे कंसोलिडेशन फेज आपको देखने को मिला था, यहाँ पे आपको बाई भी करना चाहिए था। जैसे कि इसके पहले भी मैं आपको बार बार रिकमेंड किया था, याद होगा आपको। तो यहाँ पे देखिए एम ए सी डी इंडिकेटर में जो कैंडल्स था उसका मूवमेंट को आप थोड़ा सा ऑब्जर्व कीजिए, धीरे धीरे देखिए लोअर साइड में जा रहा था। अब लास्ट यहाँ पे आप देखिए आज के दिन पे जो कैंडल्स बिल्ड किया, ये दो कैंडल्स आज के दिन का है जो बिल्ड किया, उसके हमें साफ साफ पता चल रहा है इसके अंदर जो सेलिंग प्रेशर लास्ट कुछ एक हफ्ते से हमें देखने को मिला था, जिस वजह से रेड कैंडल बिल्ड किया था, वो इंडिकेट करता है सेलिंग प्रेशर को। अब देखिए ग्रीन कैंडल हो चुका है और सिर्फ ग्रीन कैंडल ही हुआ नहीं, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। इसके अंदर देखिए वॉल्यूम भी ऐड हो रहा है लगातार, जिस वजह से देखिए आज शुरुआत के समय पे थोड़ा स्मॉल था, उसके बाद देखिए सेकेंड जो कैंडल बिल्ड किया उससे थोड़ा सा हाई है। तो इसके पहले भी हमने देखा था ये जब कैंडल बिल्डअप होता है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो जु, जुलाई के एंड पे, तब देखिए इसके अंदर एकदम मोमेंटम देखने को मिला था, ऑलमोस्ट शेयर काफ़ी हद तक रिकवर हुआ था। उसके बाद थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन फेज, ये मतलब इसका मतलब गिरावट नहीं, इसका मतलब कंसोलिडेशन फेज, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो शेयर के अंदर देखने को मिला था। तो आपको बाई करना चाहिए था यहाँ पे, यहाँ पे भी आप एंट्री ले सकते हो क्योंकि शेयर एक इंपॉर्टेंट लेवल के ऊपर जाके क्लोजिंग दिया आज साढ़े छः सौ के ऊपर। अब बात करेंगे कौन सा लेवल पे आपको बाई करना चाहिए, क्या आपका आगे का रणनीति हो सकता है। समझ लीजिए कि आपके करंट लेवल पे बाई कर लिया, मतलब अराउंड आप बोल सकते हो छः सौ साठ रुपये जहाँ पे आज की क्लोजिंग दिया, आप पकड़ लीजिए वहाँ पे आपने नेक्स्ट डे बाई कर लिया। अब देखिए शेयर के अंदर गिरावट तो हो, जरूर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है क्योंकि बहुत जल्दी कंपनी का रिजल्ट भी आउट होगा और इस बार कंपनी का रिजल्ट काफ़ी अच्छा आएगा। उसके पीछे क्या रीज़न है आगे हम बता यहाँ पे बात करेंगे। तो आपका जो स्ट्रेट कट यहाँ पे एंड स्मार्ट रणनीति रहेगा, देखिए अगर शेयर के अंदर गिरावट होता है, पहली बात आपने साढ़े छः सौ छः सौ साठ के अराउंड बाई बाई किया, उसके बाद आपको बाई करना है छः सौ रुपये के आसपास अगर गिरावट होता है तो। अगर ऐसा ना हो कि शेयर के अंदर एकदम से ब्रेकआउट देखने को मिलता है और शेयर पहुंच जाता है सात सौ रुपये के ऊपर, तब जाके आप बाई करना फिर से जब शेयर सात सौ रुपये के ऊपर स्टेबल हो जाएगा। जैसे कि इसके पहले भी मैं आपको बताया था, याद होगा आपको कि जब शेयर छः सौ रुपये के ऊपर स्टेबल हो जाएगा तब बाई करना। अब देखिए लास्ट एक महीने पे हमने देखा था छः सौ रुपये के ऊपर काफ़ी स्टेबल था, जिस वजह से मैं आपको छः सौ पाँच दस के अराउंड बाई करने का भी बार बार रिकमेंड किया था। शेयर्स टू बाई टुमारो में याद होगा आपको, इंडिविजुअल वीडियो नहीं बनाया था, शेयर्स टू बाई टुमारो में रिकमेंड किया था। उसके बाद देखिए आज के दिन पे एक महीने के भीतर कहाँ से कहाँ शेयर निकल गया। ठीक वैसे ही आपको नेक्स्ट टाइम बाई करना है, अगर तेज़ी होता है तो सात सौ रुपये के ऊपर जब शेयर स्टेबल हो जाएगा, जैसे कि छः सौ रुपये में था, तब आप बाई करना। अगर ऐसा ना हो कि गिरावट होता है तो यहाँ पे करंट मार्केट प्राइस के ऊपर बाई करने के बाद अगर गिरावट होता है तो नीचे छः सौ रुपये के अराउंड यहाँ पे आप बाई कर सकते हो लॉन्ग टर्म की पॉइंट ऑफ व्यू से। बट हाँ, साथ साथ मैं आपको ये भी बोलूँगा कि खुद प्रॉपर एनालाइज करना, खुद प्रॉपर स्टडी करना, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना। बाकी दोस्तों वीडियो के अभी वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास Trading करने के लिए DEMAT Account नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT Account ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT Account बन जाएगा।